रुपये की। एक दिन से और आगे हम बढ़ते हैं ट्वेंटी सिक्स जुलाई, जो प्रॉफिट हो रही है यहाँ पे दो हज़ार सात सौ बाईस रुपये की हो रही है and we are in the middle. And एक दिन से हम लोग और आगे बढ़ते हैं और आपका एक्सपायरी पे हम पहुँच चुके हैं ट्वेंटी सेवन जुलाई नाइन फोर्टी फाइव, जो प्रॉफिट हो रही है दो हज़ार नौ सौ पाँच हो रही है, ठीक है। तो अगर आपने एडजस्टमेंट कर दिया होता तो एक ये होता कि आप सेफ जोन में रहते और आपको प्रॉफिट सेफली हो जाती, क्योंकि आपको पता है कि मार्केट अब इतनी पीछे तो आएगी नहीं।
Hello everyone and welcome back to your own channel Deep Asset. I hope you are doing well and learning something from our content. लेकिन इसके पहले कि मैं इस वीडियो की शुरुआत करूं, अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आपको ऐसे ही शानदार वीडियोज़ की नोटिफिकेशन मिलती रहे।
चलिए, तो बैटमैन जो हम लोग करते हैं ना, वो आपका जून मंथ की मैं बैक टेस्टिंग कर रहा हूँ, जुलाई मंथ की हम लोग उसे क्रिएट करेंगे जून के मंथ में करेंगे, ठीक है। जून मंथ में आप आते हो तो आप देखोगे क्या, जो एक्सपायरी थी ना वो आपकी ट्वेंटी नाइन को थी, जो मंथली एक्सपायरी थी। तो उसके बाद अर्नव से भी आ चुके हैं, हाय अर्नव। और इसके बाद जब हम लोग क्रिएट करते हैं स्ट्रैटेजी को, पहला मंडे होता है आफ्टर मंथली एक्सपायरी। हम जस्ट क्या करेंगे, जुलाई पे जाएंगे और जो पहला मंडे आ रहा है ना वो तीन तारीख को आ रहा था, हम यहाँ पे तीन तारीख को ट्रेड बनाते हैं और उसके पास उसके बाद हम क्या करेंगे, एक्सपायरी जो लेंगे वो ट्वेंटी सेवन का लेंगे। ये बैक टेस्टिंग वीडियोस भी मैं डाल दूंगा यूट्यूब पे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो ट्वेंटी सेवन का आपका पे ऑफ डेट होगा और ट्वेंटी सेवन को ही आपकी एक्सपायरी होगी। ट्रेड की जो टाइमिंग होती है वो आपकी होती है नाइन फोर्टी फाइव, ठीक है, nine thirty nine forty five. Get option chain पे क्लिक करेंगे और आपके सामने ऑप्शन चेन ओपन हो जाएगा। चलिए तो हम लोग स्ट्रैटेजी पे आते हैं। स्ट्रैटेजी क्या होती है कि हम लोग फिफ्टीन डेल्टा को ट्रैक करते हैं। अगर आप लोग मेरे रेगुलर फॉलोअर्स हो तो आपको पता होगा कि फिफ्टीन डेल्टा को हम लोग ट्रैक करते हैं। यहाँ पे डेल्टा पे चले जाते हैं, आपका देख सकते हो कॉल डेल्टा यहाँ पे लिखा हुआ है। जस्ट आपको फिफ्टीन डेल्टा के पास जानी है और आप देखोगे क्या कि थर्टीन डेल्टा और एटीन डेल्टा, मतलब स्ट्राइक प्राइस फिफ्टीन का नहीं है तो आप किसे कंसिडर करोगे, थर्टीन डेल्टा को। बट यहाँ पे जो प्रीमियम चल रही है वो थर्टी वन चल रही है। लेकिन आपको क्या करना होता है कि फिफ्टीन डेल्टा को ट्रैक तो करना होता है, बट उसकी जो प्रीमियम होनी चाहिए वो फिफ्टी के ऊपर होनी चाहिए। जस्ट देखो फिफ्टीन के ऊपर कौन सी प्रीमियम चल रही है, फिफ्टी नाइन चल रही है। हम क्या करेंगे सर, दो लॉट सेल करेंगे। अगर आपको स्ट्रैटेजी याद होगी तो दो लॉट सेल करेंगे और उसके बाद क्या करेंगे, जो हायर प्रीमियम होगा ना, जैसे 59 का हमने सेल करा तो 73 का उन्नीस हज़ार सात सौ से एक लॉट हम लोग बाय करेंगे। सिंपल सी बात है, एक लॉट हम लोग यहाँ पे बाय करेंगे। एक साइड का हो गया, सेम ऐसे हम पुट साइड में भी करते हैं। तो पुट साइड में 15 डेल्टा हम लोग एक बार ट्रैक कर लेते हैं कहाँ पे है, और ये रहा आपके सामने 15 डेल्टा जो कि 53 का चल रहा है। ये ओके है, ये 50 के ऊपर चल रहा है, तो हम इसे कंसिडर करेंगे, दो लॉट सेल करेंगे और एक लॉट जो इसका हायर होगा 59 उसे हम एक लॉट बाय करेंगे। तो जो हमारी स्ट्रैटेजी होती है वो बन के तैयार हो जाती है। तो ऐसे पे अगर आप हम लोग का दिखता है। और यहाँ पे जो मैक्स प्रॉफिट है वो आप देख लो सात हज़ार दो सौ बावन रुपये का होने वाला है। तो हम लोग पूरी प्रॉफिट लेने की कोशिश नहीं करते हैं, बल्कि इसकी जो फिफ्टी परसेंट होता है तो आपका थर्टी सिक्स हंड्रेड हुआ। थर्टी सिक्स हंड्रेड की जब भी प्रॉफिट होगी हम लोग निकल जाएंगे और स्टॉप लॉस भी हमारा थर्टी सिक्स हंड्रेड का होता है, ठीक है। अब तक क्लियर है।
तो सिंपल क्या करना है, हम लोग एक दिन से आगे बढ़ेंगे। स्टॉप लॉस और टारगेट आपको बता दिया गया है। इसका जो रेंज ब्रेक होगा, अगर बाय द वे इसके रेंज से हम बाहर जाते हैं तो आपको एडजस्टमेंट करनी होती है। एडजस्टमेंट वीडियो ऑलरेडी मैंने चैनल पर डाल रखी है, आप देख लेना। और एक नई एडजस्टमेंट मैं लाने वाला हूँ बहुत जल्द, वो वो काफ़ी अच्छा इसमें काम करती है। तो हम लोग क्या करेंगे, और राकेश जी कुछ पूछ रहे हैं कि बैंक निफ्टी में पंद्रह का लॉट हो गया है, एक बार बैंक निफ्टी पे ट्राई करके देखें। जगजीत सिंह बोल रहे हैं ओके पावर बुल्स, मैं नया हूँ, एक बार एक्सप्लेन कर दिया स्ट्रेटजी। अर्नोर भाई how much capital is needed, Jagjit Singh go ahead. Okay, तो काफ़ी सारे यहाँ पे आ चुके हैं, मैं एक एक करके बताता हूँ। कैपिटल जो इसमें लगती है वो आपकी करीब करीब आप रखना वन पॉइंट टू फाइव लाख रखना, ठीक है, वन पॉइंट टू फाइव लाख रखना है, क्योंकि कैपिटल ब्रोकर टू ब्रोकर भी डिपेंड करती है, ठीक है। बाकी जो जो भी डाउट है, पंद्रह का भी लॉट हो चुका है, तो ये निफ्टी में ही आप ट्राई कीजिएगा, बैंक निफ्टी में फिलहाल ट्राई मत कीजिए। बैंक निफ्टी के लिए मैं कुछ अलग स्ट्रैटेजी लाऊंगा, और जो प्रीमियम मेंबर्स है वो बैंक निफ्टी में कर रहे हैं, वो सिर्फ एक्सपायरी डे स्ट्रैटेजी है, तो वो ऑलरेडी कर रहे हैं, ठीक है। चलिए मैं हम लोग एक दिन से आगे बढ़ते हैं, फिर आप लोगों से बातें करते हैं। चलिए एक दिन से हम लोग आगे बढ़ते हैं, और आप देख सकते हैं यहाँ पर जो प्रॉफिट है वो तीन सौ दस रुपये की चल रही है, ठीक है। सिंपल हम लोगों ने क्या किया कि 15 डेल्टा का ऊपर का जो 50 का प्रीमियम है उसे दो लॉट सेल किया है, और उसके हायर साइड के प्रीमियम को एक लॉट बाय किया है, कॉल साइड भी पुट साइड भी। जो लोग बाद में ज्वाइन हो रहे हैं वो एक बार वीडियोस को रिकैप कर लीजिएगा पीछे से, कोई दिक्कत नहीं है। हम लोग फिर से एक दिन से आगे बढ़ते हैं। फाइव जुलाई हो चुकी है, हम लोग लॉस में चल रहे हैं चार सौ पच्चीस रुपये के। फिर से हम एक दिन से आगे बढ़ते हैं और जो हमारी यहाँ पे लॉस है दो सौ सात रुपये हो चुका है। फिर से हम लोग एक दिन से आगे बढ़ते हैं, जो हमारी लॉस है वन थर्टी फाइव हो चुका है। अभी तक हम सब रेंज में हैं, सात जुलाई चल रही है। एक दिन से आगे बढ़ते हैं, दस जुलाई हो जाएगा, और देखो हम लोग कितनी प्रॉफिट में आ चुके हैं, पंद्रह सौ बावन रुपये के प्रॉफिट में आ चुके हैं, ठीक है। एक दिन से हम लोग और आगे बढ़ते हैं और यहाँ पे देखो जो प्रॉफिट है वो एक हज़ार नौ सौ बारह हो चुकी है। एक दिन से और आगे बढ़ते हैं, लेकिन आपको प्रॉपर टारगेट और स्टॉप लॉस पे ही निकलना है, पहले नहीं निकलना है, ठीक है। एक दिन से आगे बढ़े, बारह जुलाई हो चुकी है, एक हज़ार नौ सौ पचासी, जबकि आपको पता था कि मार्केट बहुत ज़्यादा वोलेटाइल थी इस मंथ में और फॉल भी हुआ था, उसके बावजूद भी आप देखोगे कि इसमें लॉस हो रहा है या टारगेट हिट हो रहा है, हम इसमें चेक करेंगे। फिलहाल आपकी उन्नीस सौ पचासी की प्रॉफिट चलती हुई दिख रही है। एक दिन से हम लोग और आगे बढ़ते हैं, तेरह जुलाई, और यहाँ पे जो प्रॉफिट है वो अठारह सौ बानवे हो चुकी है, थोड़ी सी घटी है। एक दिन से और आगे बढ़ते हैं, चौदह जुलाई, और जो प्रॉफिट है आप देख लो दो हज़ार आठ सौ अस्सी रुपये की प्रॉफिट। अब बताओ जो आपका टारगेट है वो थर्टी सिक्स हंड्रेड का है और यहाँ पे जो प्रॉफिट हो रही है वो दो हज़ार आठ सौ अस्सी हो रही है, तो क्या आपको बुक करना चाहिए नहीं करना चाहिए, ट्रेल करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए, या पूरा आप पूरी कोशिश करो कि जीरो हो जाए। मैं रहता हूँ तो मैं ट्रेल करता, ट्वेंटी परसेंट के साथ ट्रेल करता इस इस सिचुएशन में। एक दिन से हम लोग और आगे बढ़ेंगे और देखते हैं क्या होता है, और आप देखोगे कि प्रॉफिट आपकी घट चुकी है, अट्ठाईस सौ से उन्नीस सौ पे आ चुकी है। तो अगर आपको बुक करना था तो आप वहाँ पे बुक कर सकते थे, या घट रही थी तो ट्वेंटी परसेंट से ट्रेल कर सकते थे। बट मेरा काम है अंत तक दिखाना, एक्सपायरी तक दिखाना, जो मैं करूँगा, और जब तक इस रेंज में है ना तब तक आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है।
एक दिन से हम लोग और आगे बढ़ते हैं और देखो यहाँ पे जो प्रॉफिट हो रहे थे वो अब लॉस में आ चुके हैं, एक हज़ार बाईस रुपये की लॉस में, ठीक है। और आपका रेंज जो है ना यहाँ पे क्रॉस करने वाला है। देखो तो आप क्या करोगे, यहाँ पे दो चीज़ें यहाँ पे हो सकती है। अब आपको डर लगेगा कि रेंज के बाहर होते ही आपको लॉस बहुत ज़्यादा बढ़ने वाला है। या तो एक चीज़ तो समझ में आ गई, अब जो मार्केट है वो क्या होने वाली है इधर, या तो आप एडजस्टमेंट करो इस ट्रेड को या फिर आपकी जो स्टॉप लॉस है थर्टी फाइव हंड्रेड की वो उसे आप वेट करो। तो हम लोग क्या करेंगे, पहले मैं, मैं आपको वेट दिखा देता हूँ क्या हमारा थर्टी फाइव हंड्रेड का स्टॉप लॉस हिट हुआ है या नहीं हुआ है, ठीक है। एक दिन से हम और आगे बढ़ते हैं, उन्नीस जुलाई हो जाएगा और यहाँ पे देखो आपकी जो लॉस है वो बढ़ चुकी है दो हज़ार एक सौ अस्सी। तो दो हज़ार आठ सौ के प्रॉफिट से हम लोग दो हज़ार एक सौ अस्सी के लॉस में आ चुके हैं। एक दिन से और आगे बढ़ते हैं और जो यहाँ पे लॉस है वो कम हो चुका है। अभी तक हम रेंज में है, रेंज से बाहर अभी तक नहीं गए हैं। तो आपको वेट करना है कि जब तक रेंज ब्रेक नहीं हो जाता या थर्टी फाइव हंड्रेड का स्टॉप लॉस हिट नहीं हो जाता, आप इसमें कुछ नहीं करोगे। एक हज़ार दो सौ बाईस रुपये की लॉस चल रही है। एक दिन से आगे बढ़ते हैं, इक्कीस जुलाई हो चुका है और जो लॉस है बढ़ के दो हज़ार दो सौ पंचानवे हो चुका है। देखो आपको ट्वेंटी सेवन तक लेकर मैं दिखाऊंगा, ट्वेंटी फर्स्ट जुलाई हम लोग आ चुके हैं। एक दिन से हम आगे बढ़ते हैं, ट्वेंटी फोर जुलाई, और देखो हम लोग प्रॉफिट में आ चुके हैं, पंद्रह सौ पंद्रह रुपये के प्रॉफिट में आ चुके हैं ट्वेंटी फोर जुलाई को। एक दिन से आगे बढ़ते हैं, ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ जुलाई, जो हमारी प्रॉफिट है वो दो हज़ार सात सौ नब्बे रुपये की हो चुकी है। आप चाहो तो फिर से बुक कर सकते हो, आपको मार्केट दोबारा यहाँ पे मौका दे रहा है, बट फिर भी मैं वेट करूँगा ट्वेंटी सेवन का। ट्वेंटी सिक्स आ चुका है, जो आपकी प्रॉफिट है वो ट्वेंटी एट हंड्रेड की हो चुकी है आपके सामने। तो ऑलमोस्ट हम लोग टारगेट के बहुत करीब हैं। एक दिन बाद आपकी एक्सपायरी आ जाएगी, आपको निकलना होगा इस ट्रेड से। ट्वेंटी सेवन जुलाई और नाइन फोर्टी फाइव में हम बाहर हो जाएंगे और आपकी प्रॉफिट घट चुकी है, ग्यारह सौ बयालीस रुपये की हो चुकी है। अगर मान लो आप वेट किए होते, पंद्रह मिनट पहले निकलते, नाइन थर्टीन, आप अगर ट्वेंटी सिक्स जुलाई को शाम को निकलते तो दो हज़ार नौ सौ पैंतीस की प्रॉफिट होती। अब मार्केट ओपनिंग के साथ निकलते तो जो आपकी प्रॉफिट थी वो सेवन सिक्सटी टू हो जाती। तो मैं तो यही कहूँगा कि जब आपकी प्रॉफिट ट्वेंटी एट हंड्रेड पे थी तो आपको ट्वेंटी परसेंट के साथ आपने, आपको ट्रेड को क्या करना चाहिए था, ट्रेल करना चाहिए था, जो कि मैंने करा था। तो मैंने इसमें करीब करीब ट्वेंटी फाइव हंड्रेड की प्रॉफिट बुक करी थी एंड सेकंड की आप यहाँ पे एडजस्टमेंट भी कर सकते थे। अब आता है एडजस्टमेंट वाले पार्ट, लेकिन यहाँ तक पहले आप मुझे बताओ कि क्या आप क्लियर हो, कैसे आपने मुझे बहुत ज़्यादा मेल मिला कि सर इस मंथ में, जुलाई मंथ में जो स्ट्रैटेजी जो है लॉस दी हुई है, कैसे लॉस दी हुई है, मैं आपके सामने दिखाया बिना एडजस्टमेंट का। पिछले पाँच महीने से हम लोग कर रहे हैं, जनवरी से कर रहे हैं, ये जुलाई हो गया। सिर्फ एक मंथ था जिसमें एडजस्टमेंट की ज़रूरत पड़ी थी और वो थी आपकी मार्च की मंथ, उसमें एडजस्टमेंट करने के बाद प्रॉफिट हुआ था, अदरवाइज उसमें थर्टी फाइव हंड्रेड का लॉस हुआ था। उसके बाद कोई भी मंथ लॉस नहीं किया था। ये वो पॉइंट था जहाँ पे हमारा एक हज़ार का लॉस शो कर रहा था पहली बार। एंड जस्ट मैं आपको दिखाता हूँ, दिखाता हूँ एक सेकंड वेट।
देखो यहाँ तक हम लोग प्रॉफिट में थे दो एक हज़ार नौ सौ अस्सी की, और जैसे ही हम लोग एक दिन से आगे बढ़े हमारा जो रेंज है क्या ब्रेक, यहाँ पे ब्रेक होने वाला है, तो आप क्या करोगे, एडजस्ट करोगे। आप पूरी तरीके से वेट मत करना, आपके पास अगर एक्स्ट्रा थोड़ा फंड है, क्योंकि इसमें फंड फिर ज़्यादा लगेगा आप एडजस्टमेंट करोगे तो। तो जस्ट यहाँ तक का वेट मत करना, जैसे ही ये जो बम्प दिख रहा है ना इसके आगे बढ़ेगा, जैसे ही आप क्या कर सकते हो, एडजस्टमेंट कर सकते हो, ठीक है। तो एडजस्टमेंट क्या होगा मैं आपको दिखाता हूँ। एक नया एडजस्टमेंट है जो मैंने अभी तक चैनल पर नहीं पोस्ट करा हुआ है, वो मैं आपको सिखाना चाहता हूँ। देखो जो आपने पीसी, ध्यान से सुनना, मैं एडजस्टमेंट बता रहा हूँ और कोई भी डाउट है तो मुझसे पूछ लेना क्या होता है एडजस्टमेंट। जो आपने यहाँ पे पीसी को सेल कर रखा है, बाइंग वालों को नहीं, जो सेल कर रखा है, और उसमें जो भी लॉस दे रहा है, ध्यान से सुनना, हमने क्या किया, एक दो लॉट सी इधर सेल किया, इधर पी सेल किया। लॉस कौन सा दे रहा है आपका, उन्नीस हज़ार सात सौ पचास सी, ये वाला सी आपको लॉस दे रहा है सात हज़ार चार सौ पच्चीस का। तो आप क्या करोगे, इससे नेक्स्ट ओटीएम को बाय करोगे, इससे नेक्स्ट ओटीएम को। तो हमने क्या किया है, उन्नीस हज़ार सात सौ पचास सी को सेल किया है, तो हम क्या बाय करेंगे, उन्नीस हज़ार आठ सौ सी। एडजस्टमेंट सिखा रहा हूँ मैं आपको। गेट ऑप्शन चेन पे जाते हैं, उन्नीस हज़ार आठ सौ सी पे जाते हैं, जो कि यहाँ पर है। देखो यहाँ पे एक सौ नौ रुपये पे चल रही है, इसे हम एक लॉट बाय करेंगे, दो लॉट नहीं एक लॉट, ठीक है। और अब हम क्या करेंगे, दूसरा स्टेप, जो भी पीसी आपको प्रॉफिट देगा, जो आपने सेल करा हुआ है, उस प्रॉफिट को हम बुक कर लेंगे। यहाँ पे आपकी चार हज़ार दो सौ पचास की प्रॉफिट हो रही है, जस्ट हम इसे क्या करेंगे, बुक करेंगे कितने पे, एलेवन रुपीज़ पे। हम क्या करेंगे, एलेवन पे आएंगे और इसे हमने करा बुक, मॉडिफाई पोजीशन, और ये आपका बुक हो गया, ठीक है। इसके बाद आपको क्या करना है, एक, एक स्टेप और है कि जो भी, चूंकि आपने यहाँ पे क्या किया, एक तो बुक कर लिया ना जो प्रॉफिट आ रहा था पी साइड को, तो आपको क्या करना है, एक पी साइड को फिर सेल करना होगा और आपको इसके लिए ऑप्स्ट्रा को यूज़ करना होगा या कोई भी सिमुलेटर को, तो जहाँ पे आपको ये ये दिख जाए, जैसे धन का भी आप यूज़ कर सकते हो, ऐसा पी एफ ग्राफ आपको दिखना चाहिए, या फिर ऑप्स्ट्रा भी यूज़ कर सकते हो, या फिर जो भी आपके पास सेंसिबल भी यूज़ कर सकते हो, सेंसिबल भी Zerodha के साथ फ्री हो गया है तो आप उसे भी यूज़ कर सकते हो, ठीक है। अब आप क्या देखोगे, जब पे अप पे आओगे तो यहाँ पे आपका मैक्स लॉस क्या हो रहा है, सिर्फ अठारह सौ पाँच होगा, ठीक है, सिर्फ अठारह सौ पाँच रुपये का लॉस होगा। तब अब आपको उस पीई को सेल करना है, क्योंकि पीई में आपने प्रॉफिट बुक की हुई है यहाँ पे, तो पीई को आपको सेल करना है जिसकी प्रीमियम जो होगी ना, दो लॉट सेल करोगे वो अठारह सौ पाँच के ऊपर होनी चाहिए। हम सिंपल क्या करेंगे, अठारह सौ पाँच को फिफ्टी से डिवाइड कर लेते हैं, ठीक है। ध्यान से सुनना, अगर एक बार में समझ में नहीं आए तो रिपीट कर ले, रिपीट आप देख लेना एक बार फिर से वीडियो। अठारह सौ पाँच का हम फिफ्टी से डिवाइड करेंगे तो जो प्रीमियम आती है ना वो थर्टी सिक्स रुपीज़ की आती है। तो थर्टी सिक्स रुपीज़ के आसपास के प्रीमियम को हम दो लॉट सेल करेंगे, उससे हायर पुट साइड में थर्टी सिक्स रुपीज़ का प्रीमियम।
दिखाता हूँ दिखाता हूँ मैं आपको, ये एल टी पी है, थर्टी सिक्स पे जाते हैं और आप देखते हो थर्टी सिक्स के ऊपर थर्टी सेवन या फोर्टी फाइव है, तो फोर्टी फाइव का जो हम दो लॉट यहाँ पे सेल कर देंगे पुट साइड को और हमारा आखिरी जो एडजस्टमेंट होगा वो कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। और आप देखो अब क्या है, इसमें आपकी जो एडजस्टमेंट है वो यहाँ पे हो चुकी है। अब मार्केट आपको पहले से पता था, आपको लॉस तभी हो रहा था जब मार्केट बुलिश हो रही थी। आपके देखो अब यहाँ से मार्केट बुलिश होगी तो भी आपको प्रॉफिट होगा, पीछे आएगी तो भी प्रॉफिट होगा। बहुत ज़्यादा मार्केट अगर बेरिश हो जाती है, आपके अगेंस्ट चल जाती है आपके एडजस्टमेंट में, तो ही आपका लॉस होगा। बट आफ्टर एडजस्टमेंट आपका जो स्टॉप लॉस होना चाहिए वो फाइव थाउजेंड के आसपास होना चाहिए। किसी भी सिचुएशन में आप फाइव थाउजेंड से ज़्यादा कभी भी लॉस नहीं लेना, ठीक है। तो ये आपका एडजस्टमेंट है। अब मैं आपको एक एक दिन से आगे बढ़ा के दिखाऊंगा कि कैसे मतलब यहाँ पे आपकी प्रॉफिट कितनी हो रही है। एक तो मैंने आपको बता दिया था कि बिना एडजस्ट किए कितनी प्रॉफिट होती, अब एडजस्टमेंट के बाद कितनी प्रॉफिट हो रही है, ठीक है। एक दिन से हम लोग आगे बढ़ेंगे और आप देखोगे क्या आपकी प्रॉफिट ट्रेड जो है प्रॉफिट में आ चुकी है थ्री एट्टी फाइव की। एक दिन से और आगे हम आगे बढ़ेंगे और आपकी जो प्रॉफिट है वो नाइन थर्टी सेवन की हो चुकी है। देखो अब आप पूछोगे क्या हमारा टारगेट थर्टी फाइव हंड्रेड होगा? नहीं, अब अपना टारगेट जो होगा ना, अब आप ग्राफ को देख कर ले सकते हो कि आप तब तक सेफ हो जब तक मार्केट उन्नीस हज़ार चार सौ तिरपन के नीचे नहीं आ जाती है। जैसे ही ये क्रॉस करेगी आप एग्जिट कर देना और टारगेट जो होगा वो आपका चार हज़ार से पाँच हज़ार हो सकता है, ठीक है। अब क्योंकि आपने एडजस्ट किया है, एक्स्ट्रा फंड डाले हैं, तो उसकी भी बेनिफिट आपको मिलनी चाहिए, ठीक है। मैक्स प्रॉफिट आप देख लो पाँच हज़ार एक सौ पचहत्तर है यहाँ पे। तो हम क्या करेंगे, एक दिन से और आगे बढ़ते हैं और इक्कीस जुलाई हो चुका है, जो प्रॉफिट हो रही है एक हज़ार सत्ताईस हो रही है। एक दिन से और आगे बढ़ते हैं, चौबीस जुलाई हो चुका है, जो प्रॉफिट हो रही है वो आपकी यहाँ पे अपडेट नहीं हुआ क्या, वन जीरो टू सेवन ही हो रही है। एक दिन से हम और आगे बढ़ते हैं, ट्वेंटी फाइव जुलाई, जो प्रॉफिट हो रही है वो हो रही है सत्रह सौ बहत्तर रुपये की। एक दिन से और आगे हम बढ़ते हैं, ट्वेंटी सिक्स जुलाई, जो प्रॉफिट हो रही है यहाँ पे दो हज़ार सात सौ बाईस रुपये की हो रही है and we are in the middle. And एक दिन से हम लोग और आगे बढ़ते हैं और आपका एक्सपायरी पे हम पहुंच चुके हैं ट्वेंटी सेवन जुलाई नाइन फोर्टी फाइव, जो प्रॉफिट हो रही है दो हज़ार नौ सौ पाँच हो रही है, ठीक है। तो अगर आपने एडजस्टमेंट कर दिया होता तो एक ये होता कि आप सेफ जोन में रहते और आपको प्रॉफिट सेफली हो जाती, क्योंकि आपको पता है कि मार्केट अब इतनी पीछे तो आएगी नहीं। और अगर आपने एडजस्टमेंट नहीं करा तो दोनों केस में प्रॉफिट हुआ है, आइदर आप एडजस्टमेंट करो या ना करो। बट ये एडजस्टमेंट वीडियो मैंने अभी तक आप लोगों के साथ शेयर किया ही नहीं है, ये मैं अभी बता रहा हूँ। जो लोग लाइव जुड़े हुए हैं तो आपको अब कोई दिक्कत है, आपके पास पाँच मिनट है क्वेश्चन पूछने के लिए, कुछ भी दिक्कत है आप लोग मुझसे पूछो, मैं आपको आंसर देने की कोशिश करता हूँ। सर इस टाइम पे भी प्रीमियम ज्वाइन करने की कोशिश की, ज्वाइन नहीं हो पाया, पेमेंट नहीं हो पा रहा है। जगदीश what is gold membership? ठीक है, तो गोल्ड मेंबरशिप मैं आपको बता देता हूँ, चैनल पे आता हूँ मैं फिर से एक बार।
तो आपको यहाँ पे क्लियरली शो करने को मिलेगा क्या कि यहाँ पे जैसे ही आप ज्वाइन बटन पे क्लिक करोगे, ठीक है, तो आपको गोल्ड मेंबरशिप में जब आप ज्वाइन करोगे ना तो सिल्वर की जो भी बेनिफिट्स है, जो भी प्रीमियम Options Strategy है वो आपको देखने को मिल जाएगी। और साथ साथ आपको सीपीआर स्ट्रैटेजी, एक पूरी ऑप्शन इंट्राडे स्ट्रैटेजी, अगर आप इंट्राडे करते हो तो ही आप गोल्ड को ज्वाइन करना, अदरवाइज नहीं करना। जो भी आपका पोजिशनल Options Strategy है वो आपको सिल्वर जोन में ही आपको मिल जाएगा, ठीक है। और सीपीआर स्ट्रैटेजी मैंने कुछ बस एक घंटे पहले मैंने वीडियोस डाली हुई है, एक complete intraday course on CPR strategy. पहली वीडियोस जो है वो सबके लिए है, आप लोग जाकर देखो, सही लगे कि मैं समझा सही पा रहा हूँ तो ही आप ज्वाइन करना, अदरवाइज नहीं करना, ठीक है। सौरभ सिंह बोल रहे हैं सर मंथली स्ट्रेटजी सेफ रहेगा ना? देखो बाबू मैं आपको सॉरी देखो सौरभ मैं आपको बताना चाहता हूँ, अभी जो इंडिया विक्स है ना वो कितना है, मंथली स्ट्रेटजी सेफ रहेगा, एडजस्टमेंट वाली पार्ट एक बार देख लेना। मैं आपको इंडिया विक्स एक बार दिखाना चाहता हूँ, अभी इंडिया विक्स कितना है, क्योंकि ये जितनी भी सेलिंग स्ट्रैटेजी है ना ये सब विक्स ड्रिवन स्ट्रैटेजी है। इंडिया विक्स अभी जो आपका चल रहा है ना वो दस के पास चल रहा है, तो अभी थोड़ा रेंज छोटा मिलेगा, एडजस्टमेंट करोगे तो प्रॉफिट होगी। जब ये जब भी इंडिया विक्स बारह के आसपास आए ना, जब बढ़े थोड़ा तो ही आप सेल करो, तो ही आप स्ट्रैटेजी एग्जीक्यूट करो। सबसे अच्छा ये तब काम करती है जब इंडिया विक्स आपका चौदह के आसपास हो, तेरह से चौदह के बीच में उसके आसपास हो। तो जो भी प्रीमियम यहाँ पे ज्वाइन किए हुए हैं, जैसे सौरभ सिंह किए हुए हैं, तो उनके लिए मैं बता देना चाहता हूँ जो वीडियोज़ हैं यहाँ पे तो एक मैंने लॉन्च कर दिया है premium bank Nifty expiry day strategy, and second आपका नाइन फोर्टी फाइव में लाइव हो जाएगा। तो good night to everyone and happy trading. आप लोग ट्रेड करते रहिए, सीखते रहिए, बस यही आप मैं ऑल द बेस्ट आने वाले सभी ट्रेडिंग सेशन। मिलते हैं नेक्स्ट नेक्स्ट वीक में, या जब भी मैं फ्री होता हूँ संडे को फिर से करते हैं कुछ। एंड uh, तब तक के लिए tata bye bye, thanks for watching.